Azad Nation News, पैनी नज़र हर खबर।
सरकार द्वारा वितरण किए जाने वाले राशन का लाभ पात्रों को मिल पा रहा है या नहीं, इसका जायजा लेने के लिए भाजपा कार्यकर्ता निकल पड़े हैं। कल बरेली के भोजीपुरा ब्लॉक के अंतर्गत सुरला गांव में भारतीय जनता पार्टी के पिछड़ा वर्ग मोर्चा के बरेली जिला अध्यक्ष शैलेंद्र विक्रम सिंह पाल पहुंचे और उन्होंने देखा कि कोटेदार को 3 क्विंटल 90 किलो गल्ला ऊपर से ही कम मिला है। हालांकि पूरे प्रदेश में प्रत्येक यूनिट पर गरीबों के लिए 5 किलो राशन देने की योजना बहुत पहले से सरकार द्वारा चलाई जा रही है, परंतु किसी को भी राशन पूरा नहीं मिल पाता। वजह यह है कि कोटेदार को ही राशन पूरा नहीं मिलता। इस पर पूरी बातचीत की गई तो क्या कहा शैलेंद्र विक्रम सिंह पाल ने, सुनिए आप।
प्रदेश में दोबारा भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी है और भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने पदाधिकारियों को जिम्मेदारी दी है कि वो जाके देखें कि जो गरीब लोग हैं, जिन जनता को गल्ला मिलता है, उन्हें कोई समस्या तो नहीं है। और इसी क्रम में आप आए हुए हैं। पहले मैं परिचय जानना चाहूँगा आपका।
मेरा नाम शैलेंद्र विक्रम सिंह पाल है और भारतीय जनता पार्टी पिछड़ा मोर्चे का जिलाध्यक्ष हूं मैं।
तो जिला अध्यक्ष जी आए हैं और ये देख रहे हैं या सुरला गांव में आए हुए हैं, भोजीपुरा ब्लॉक के। यहाँ पे कोटेदारों की समस्या भी है, कुछ कुछ लोगों की समस्या भी है, उनको देखने के लिए आए हैं। आइए पूछते हैं यहाँ पे इन्हें देखने को मिला और क्या निर्णय लिया इन्होंने, ये जानना चाहिए।
शीर्ष नेतृत्व ने हम लोगों को भेजा है ग्रामीण क्षेत्र में, जहां पर भी एक तो ये हमारा बाबा भीमराव अम्बेडकर जी का पखवाड़ा चल रहा है, तो ये 6 तारीख से 20 तारीख का हम लोग जनता के बीच में जनता की जो समस्याएं हैं, गरीब जन जितने भी हैं, उन गरीबों के बीच में जाके कि भारतीय जनता पार्टी और भारतीय जनता पार्टी की सरकार क्या सामंजस्य बनाए हुए है, क्या जो हम भेज रहे हैं वास्तव में नीचे तक पहुंच। हम लोग सबक ले रहे हैं विगत सरकारों से कि जहां कहा जाता था कि हम रुपया भेज रहे हैं और नीचे तक नहीं पहुंच रहा, तो उनका जो परिणाम हुआ, ऐसा परिणाम ना हो, इसके लिए हम एक एक कदम फूक फूक के आगे बढ़ा रहे हैं।
भारतीय जनता पार्टी की नीतियों से प्रदेश में क्या देश में लोग संतुष्ट हैं। ये बात सही है कि गुंडों पे, माफियाओं पे कार्रवाई हो रही है। अब फिलहाल तो ये जनता की जो भी गल्ले की समस्या है, जो राशन की समस्या है, उसको लेकर आए हैं। अब एक समस्या सामने ये आती है कि पिछले काफी समय से कोटेदारों ने आंदोलन किए कि उन्हें गल्ला कम मिलता है। ये आपको भी शायद ध्यान होगा। यहाँ पे कई लोगों ने कोटेदारों ने गल्ला लेने से इनकार कर दिया कि हम गल्ला नहीं लेंगे जब तक हमें पूरा नहीं मिलेगा। यहाँ पे समस्या जनता की कि उन्हें 1 किलो गल्ला कम मिलता है, ऊपर से कम आता है, भ्रष्टाचार ऊपर से हो रहा है, उस पर आप कैसे लगाम लगाएंगे?
देखिए, कोई भी काम आदमी को सुनी सुनाई बातों पे नहीं करना चाहिए। उसी का परिणाम है कि मैं जनता के बीच में बैठ के जनता को भी सुन रहा हूं और उनसे कह रहा हूं कि जो भी समस्या है उसे पत्र द्वारा दें, जिससे सही से हम प्रशासन के बीच में प्रस्तुत कर सकें।
मुझे नहीं पता कोटेदार यहाँ क्या कर रहे हैं, लेकिन मेरी नजर में हम कोटेदार को भी दोषी नहीं ठहरा रहे। हम इन दोनों के पक्ष लेके प्रशासन के सामने रख रहे हैं, क्योंकि कोटेदार भी जनता का है, प्रधान भी जनता की है और जनता तो स्वयं मालिक है ही। तो इनकी समस्या का निराकरण तभी हो सकता है जब हम इन सब लोग समस्याओं को लेके प्रशासन के बीच बैठ के सामंजस्य बनाएं। मैंने अभी कोटेदार से जो रसीदें थी जिसमें कुछ कमी पाई गई, उस कमी को मैं डीएम साहब हैं और जो इसके अधिकारी हैं उन लोगों के बीच ले जाकर इसका निराकरण कराऊंगा। और जो आज ये लोग बात कर रहे हैं इनको संतुष्ट करने के लिए ऐसा नहीं कि यहाँ जाने के बाद मैं बैठ जाऊंगा। भारतीय जनता पार्टी ने हम सब कार्यकर्ताओं को इस तरीके से लगाया हुआ है कि हम लोगों की समस्याएं सुने और उनके निराकरण के लिए हम उच्च अधिकारियों से और मंत्रीगणों से इस बारे में बात करें।
इनका कहना है कि जो भी घटतौली की समस्या आ रही है, कोटेदार के सामने आ रही है, कहाँ से घटतौली हो रही है, उसको पूरा देख के और प्रशासन को अवगत कराएंगे और निश्चित तौर पर कार्रवाई होगी और गल्ला पूरा बांटा जाएगा। Azad Nation News के लिए मैं गुलाम साबिर आजाद।
Azad Nation News, पैनी नजर हर खबर।